Hello friends, welcome back to my channel. क्या आपके बाल भी डल बेजान से हो गए हैं और हेयर रूट्स इतनी ज़्यादा कमज़ोर हो गई हैं कि हेयर फॉल होता है? अक्सर हम बालों का जब बहुत टाइट बन बना के रखते हैं या विंटर्स में कैप लगा के रखते हैं और जब बालों को खोलते हैं तो बालों की जड़ों में दर्द होता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा हेयर मास्क बता रही हूँ जो आपके हेयर फॉल को रोकेगा, स्कैल्प में कोई भी इन्फेक्शन होगा तो उसको दूर करेगा और अगर बाल डल बेजान से हो गए हैं तो उनमें एक नई जान डालेगा। मुझे तो इस हेयर मास्क से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते आए हैं, आप वीडियो में खुद देख सकते हैं। अगर आपको भी ऐसे अमेजिंग रिजल्ट्स चाहिए तो वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि मैंने इस हेयर मास्क को पहले बनाया है फिर लगा कर भी दिखाया है। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला इंग्रेडिएंट है मेयोनीज। जी हाँ, ये वही मेयोनीज है जिसे हम सैंडविचेस और बर्गर में लगा के खाते हैं। ये क्रीमी डिप आपकी कई हेयर प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। इसमें प्रोटीन, वेजिटेबल ऑयल्स, विनेगर, इन सब का मिक्सचर होता है जो हमारे स्कैल्प को डीपली नरिश करता है। दूसरा इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा दही। दही में भी प्रोटीन होता है, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जो हमारे स्कैल्प को मॉइस्चराइज रखने में बहुत हेल्प करते हैं। दही हमारे बालों के लिए नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। तीसरा इंग्रेडिएंट है एलोवेरा जेल। ये हमारे हेयर रूट पेन को मिटाने में बहुत हेल्प करता है। कोई भी स्कैल्प इरिटेशन होता है ना, उसको दूर करता है और बालों को स्मूथ बनाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हल्दी। ये स्कैल्प के रैशेज, रूट्स में जो पेन होता है उसको दूर करती है। हमारा अगला इंग्रेडिएंट है पपीता। इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो हमारे हेयर ग्रोथ में बहुत हेल्प करते हैं। बालों में डैंड्रफ होगा तो वो दूर करेगा और बालों में गजब की शाइन लाता है। हमारा अगला इंग्रेडिएंट है अंडा, और ये तो हम सभी जानते हैं, अंडे में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो हमारे बालों को हेल्दी रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको अंडे की स्मेल पसंद नहीं है तो आप इसका येलो पार्ट हटा भी सकते हैं और सिर्फ एग वाइट ले लीजिएगा, पर दो अंडों के लीजिएगा एग वाइट्स। फिर हमें चाहिए होगा अपना लास्ट इंग्रेडिएंट जो है एक फिश ऑयल का कैप्सूल। फिश में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं और भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बालों को हेल्दी बनाने में बहुत हेल्पफुल होते हैं। पर हाँ, ये फिश ऑयल थोड़ा स्मेल करता है हेयर मास्क में, वैसे शैम्पू करने के बाद स्मेल चली जाती है। तो अगर आपको वो दवा जैसी स्मेल नहीं चाहिए अपने हेयर मास्क में तो इसको मत डालिएगा। तो अब हम लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर का जार और उसमें अपने सारे इंग्रेडिएंट्स एक एक करके डाल देंगे। पहले एक अंडा डाला, फिर दो टेबलस्पून दही लिया और उसको भी डाल दिया इसके अंदर। फिर मैं इसमें डालूंगी दो टेबलस्पून भर के मेयोनीज। ये गई एक चम्मच और ये दूसरी। इसके बाद हम डालेंगे इसमें एलोवेरा जेल, वो भी हम लेंगे दो टेबलस्पून। ये गया एक चम्मच और ये दूसरा। फिर हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी। फिर जो पपीते के क्यूब्स हमने काटे थे उसके तीन क्यूब्स हम इसके अंदर डालेंगे और तीन क्यूब्स हम खा लेंगे।
उसके बाद हम अपना लास्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे जो है एक फिश ऑयल का कैप्सूल। देखिए, मैंने पहले भी बताया था, जिसको इसकी स्मेल नहीं पसंद है वो इसको स्किप कर दें, क्योंकि हेयर मास्क में इसकी स्मेल आती है। वैसे शैम्पू करने के बाद सारी स्मेल गायब हो जाती है, तो मैं डाल लेती हूँ एक कैप्सूल। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्सर ग्राइंडर की हेल्प से पीस लेंगे। अच्छे से एक दो मिनट ग्राइंड करिएगा ताकि हमें ऐसा स्मूथ सा पेस्ट मिल जाए। और ये हमारा पावरफुल हेयर मास्क बनके रेडी है। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ इसको लगाना कैसे है और कितनी देर तक लगा के रखना है। पहले आप अपने बालों को अच्छे से कोम करके सुलझा लीजिएगा। ध्यान रहे, ये हेयर मास्क आपको ऑयल लगे हुए बालों पर नहीं लगाना है, सूखे बालों पर ही लगाइएगा। तो मैंने यहाँ हेयर मास्क लिया और अपने रूट्स पर खोल खोल कर लगाना शुरू कर दिया। देखिए, मेन आपको पूरे स्कैल्प को कवर करना है ताकि रूट्स को वो बेनिफिट मिल सके। मैं वीडियो में दिखा रही हूँ कि किस तरह अपने रूट्स को खोल खोल के उसको डिपॉजिट करना है आपको। और जब हम अपनी सारी जड़ों पर लगा लेंगे तो अपने लेंस पर, बालों की लेंस पर फिर वो बचा हुआ हेयर मास्क लगा लेंगे। सारी लेंस पर टिप्स तक लगाकर फिर हम एक बालों का अपना बन बना लेंगे। बन बनाने के बाद इस हेयर मास्क को एक घंटे के लिए रहने दें। फिर किसी भी माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लें। फिर देखिएगा, एक ही बार के एप्लीकेशन से आपको फ़र्क नज़र आएगा कि आपके बाल कितने स्मूथ और सिल्की हो गए हैं। हेयर रूट पेन तो कब का गायब हो चुका होगा, अपने बालों में आपको एक नई जान नज़र आएगी। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हेयर वॉश करने के बाद मेरे बाल कितने ज़्यादा सिल्की और शाइनी नज़र आ रहे हैं। तो जाइए आप भी अपने लिए ये हेयर मास्क बनाइए, लगाइए और मुझे आके ज़रूर बताइएगा कि आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले। पर हाँ, लाइक करके जाइएगा और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस के लिए। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखना।